हलो डिए स्टूडेंट्स तो इस टिटोरियल में हम कंप्यूटर नेटवक्स का सेकंड चैप्टर हम देखेंगे ये इस चैप्टर में हम कई अलग प्रोटोकॉल और डेटा किस तरीक से ट्रांसफर होता है ठीक है ना क्या क्या एर्रस आ सकते हैं और एक कंप्यूटर करना और जिन बच्चों की जैसे नहीं देखा है तो उन सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे चेक आउट कर लेना के लिए मैंने सैंपल पेपर अप्लोड कर चुके हैं वह भी आप चैक आउट कर सकते हो सैंपल पेपर सॉल्व करना बहुत ज़्यादा जरूरी है ओके तो चैक कर लेना तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टुटोरियल को मॉडिलेशन टेकनिक्स तो आपको पता है कि रेडियो वेव्स और माइक्रोवेव के थ्रू हम वायर्लेसली जो है डेटा ट्रांसफर करते हैं तो यह जो कैरी वेवस है ठीक ना यह जो कैरी वेव के रेडियो वेव ओ या मायक्रोवेव ठीक है यह आपस मैं मतलब इनके उपर कुछ ऐसा इंफरमेशन नहीं होता ठीक है जे वो हमारे काम Tang मैसेज सिगनल किया करती जाती है इनके उपर sta grade ID के उपर ठीक है जो data है वो transfer कर सके हैं wirelessly clear तो इस process को बोला जाता है modulation और जो नया signal जो बन जाता है वो कहलाता है modulated wave देखो एक तो starting में होगी carrier wave जो की ज़्यादा distance तक travel कर सकती है और जो दूसरा हो गया message wave जो की travel नहीं कर सकता तो message wave को carrier wave के उपर हमने क्या कर दिया superimpose कर दिया अब क्या होगा data transfer होगा okay so दो terms आपको सीखने जरूरी है ठीक है एक amplitude और दूसरा होता है frequency जिनके पाफ physics है उन्होंने पढ़ा होगा इनके बारे में तो amplitude क्या होता है wave की height है ना wave की height जैसे अब यह देखो यह यहाँ पर क्या है carrier wave है और दूसरी है यह message wave अब इसको इसके उपर impose कर रहा तो ऐसा signal बन गया अभी यह हम पढ़ेंगे बस मैं example बता रहा हूं है ना तो जो amplitude क्या होता है amplitude मतला यह जो height है है ना wave की जो height है वो बिल्कुल maximum ठीक है ना maximum height जो है कहां से उसकी undisturbed position से कहलाती है amplitude मतलब यहाँ से उपर तक की जो undis जो height है सबसे maximum वो कहलाती है amplitude clear अब जैसे इसका amplitude यहाँ है इस तरीके से मिलेगा है ना frequency क्या होता है frequency का मतलब होता है कि एक second में है कोई जो source है जहां से waves निकल रही है वो एक second में कितनी waves निकालता है frequency को हम ऐसे भी बोल सकते है कि एक certain point से एक second में कितनी waves pass हो रही है तो इन दोनों ही lines का mean एक ही है तो frequency of frequency and amplitude आपको समझ में आ गया अब हम देखते है major type of modulation तो modulation तो हमें आता है लेकिन modulation कौन कौन से type के होते हैं तो दो type के होते हैं पहला होता है amplitude modulation में क्या होता है जैसे यह मानलों यह कोई carrier signal है यह information signal है ठीक है अब इन दोनों को क्या करा जाएगा super impulse करा जाएगा join करा जाएगा एक करीक से ठीक है तो amplitude modulation टेकनीक में क्या होता है कि जो carrier signal है उसका जो amplitude होता है न वह change हो जाता है information signal के according तो देखो new जो wave वनी है उसका जो amplitude है वो किसकी according मन गया information signal के according पहले amplitude सब में बराबरत का था दिख रहा था carrier wave में लेकिन अब change हो गया है उसके बाद हम देखते हैं frequency modulation frequency modulation में क्या होता है कि जो carrier wave है ठीक है ना इसका जो frequency है मतलब कि एक certain point से कितनी waves निकल रही है ठीक है तो frequency जो है वो change हो जाती है modulating signal modulating मतलब की जो information signal है उसके according तो अब आप देखो ये वाली जो new wave जो बनकर आई है modulated signal है ना modulated तो इस में frequency देखो हर जगा अलग-अलग है यहाँ पर carrier wave की जो original frequency अगर आप देखोगे तो same नजर आईगी हर जगा यहाँ पर change हो गई है किसके according हमारी modulating signal यानि कि information signal के according तो दोनों signal techniques आपको आप देखो collision in wireless network collision का मतलब होता है data transfer करते समय data collide हो तो इसके काफी जारे terms है ठीक है ध्यान देखना यह सारी चीज़ें हो तो अब आप देखो कोई wireless network है उसमें कोई दो computer या ठीक है या फिर कोई दो node एक same time पर ही data transmit करना start करें तो क्या होगा wireless network है ठीक है तो अब हम आगे techniques देखेंगे कि collision को हम किस किस तरीके से रोक सकते हैं तो देखो wired जो network होते है wired networks ठीक है उन में full duplex communication होता है wired networks में full duplex का मतलब होता है two way communication मतलब कि एक साथ हम भेज भी सकते हैं और receive भी कर सकते हैं उसके बाद आता है wireless network wireless network में क्या होता है half duplex communication होता है जिसमें one way communication होता है one way communication means या तो हम जो signal है वो send कर सकते हैं या फिर signal जो है वो हम receive कर सकते हैं clear एक important point ध्यान रखने लाइक यह है कि wireless network में जो nodes होते हैं यानि की computer वो collision को avoid करते हैं ठीक है ना collision को avoid करते हैं वो यह नहीं करते कि collision को detect करें ठीक है transmit data करते हैं मैं detect नहीं करते वो avoid करते हैं तो यह आप अभी सीख जाओगे अभी जब मैं यह बताओँगा techniques उसमें use होगा कि collision avoid collision detect यह दोनों टेकनिक आप सीख जाओगे तो देखो collision detection protocols used कौन कौन से protocols हैं जिससे कि हम जो data का collision जो होगा वो हम कैसे पता लगा सकते हैं तो दो techniques use होती है CSIMA CA ठीक है और दूसके बाद CSIMA CD तो जो wired networks है ठीक है wired networks means full duplex communication वाले networks इनमें जो data होता है उसके लिए CSIMA CD मतलब collision detection use होता है ठीक है और जो wireless वाले है यानि कि half duplex इनमें collision avoidance होता है collision को award किया जाता है तो एक कैसे होता है यह आप अभी समझो ओके अब जो अभी पहले हम समझेंगे wireless के बारे में कि उसमें जो technique use होती है वो कैसे काम करती है तो wireless में जो technique use होती है CSIMA CA अब जैसे network के अंदर कोई computer है वो data transfer करने के लिए ready है तो data transfer करने के लिए अभी इस समय मैं क्या बता रहा हूँ कि CSIMA CA कैसे work करता है data transfer कैसे होता है wireless network में ठीक ना ता कि collision है उसे avoid किया जा सके है ना avoid किया जा सके तो कोई computer है वो ready है data transfer करने के लिए अब data transfer करने से पहले वो दूसरे computers को listen करेगा है ना और अगर कहीं और पर कोई data का transfer हो रहा है तो वो situation में दो ही possibilities है पहला कि data transfer हो रहा है दूसरा data transfer नहीं हो रहा अब मान लो data transfer हो रहा है तो जो पहला computer था जो data transfer करना चाहा रहा था वो क्या करेगा अपना back off time या फिर कहीं तो wait time ठीक है न या फिर हम इसको beb binary exponential back off time भी बोल सकते हैं ठीक है ये क्या करेगा वो बढ़ा देगा मतलब कि एक waiting time होता है जब हम data transfer करने वाले होते हैं तो हमें चेक करना पड़ता है कि कहीं और data transfer तो नहीं हो रहा होता है तो एक कुछ particular time के लिए हम क्या करते हैं रुक जाते हैं ठीक है तो अगर data transfer हो रहा है तो वो क्या करेगा sleep हो जाएगा मतलब कि data transfer नहीं करेगा है ना और data transfer फिर उसके जब उसका जो binary exponential back of time है यह finish हो जाएगा उसके बाद वो क्या करेगा wake up होगा computer है ना wake up होने के बाद फिर से वो step 1 पर जाएगा step 1 पर जाने का मतलब data transfer करने के लिए ready और फिर वो other computer को check करेगा और दूसरे computer फिर से data transfer कर रहे है तो वो फिर से वो अपना back of time बढ़ाएगा है ना जब back of time जब फिनिश होगा फिर द्वारा वो data transfer करने के लिए ready तो यह चलता रहता है ठीकिना अब जब मान लो तीसरी बार या fourth time में उसने देखा कि जो other computers हैं वहाँ पर data transfer नहीं हो रहा है तो इसका मिलब यह जो एक verification मांगेगा यह ACK, RTS, CTS यह अभी आगे बताऊंगा मैं आपको ठीक है तो यह आपको समझ में आए कि CSI में collision avoidance क्योंकि जब वो देख रहा है कि दूसरे computer data transfer कर रहे हैं तो वो खुद भेज नहीं रहा क्योंकि वो चाहता है कि दूसरे computer का पहले हो जाए है ना दूसरे computer अगर finish हो जाए तो यहाँ पर जो collision है data की वो अवर्ड करी ही है clear अब देखो मैंने क्या बोला जब वो data send कर देता है तो दो तरीके के verification होते हैं एक तो AC के और दूसरा RTS CTS तो अभी हम क्या पढ़ रहे हैं CSI में CA collision awareness in wireless दको CSI में with AC के method हैना जब कोई भी जो computer है वो जो data transfer कर देता है किसी दूसरे computer को तो जिसको data receive हुआ है ठीक है न वो कुछ particular time के अंदर ही अंदर जिस computer ने data उस computer को भीजा है उसको वो acknowledgement signal भीज़ेगा जैसे मैंने आपको कुछ data भीज़ा तो आप मुझे एक acknowledgement signal भीज़ेगा कि मेंको data receive हो गया है ठीक है अब मैं आप देखो मैंने आपको data भीज़ा था लेकिन आप न मुझे मानलो AC के signal नी भीज़ा है ना कुछ particular time के अंदर ही भीज़ना होता है जब receive हो जाता है ठीक है जब आपको file receive हो जाए उसके particular time के अंदर ही AC के signal भीज़ना होगा तो अगर मानलो data भीज़ा जा चुका है अब दूसरा method क्या था data भीजनी के बाद verify करने का RTS CTS मतलब ready to send clear to send ठीक है इसमें देखो इसमें क्या होता है कि पहले कोई जो मानलो मैं हूँ मैं आपको क्या करूँगा एक RTS signal भीज़़ूँगा मतलब मैं और आप यह समझ लो कि हम दोने computer मैं आ अगर आप data receive करने के लिए ready हो तो आप में को CTS signal भीज़ दोगे और बाकी सारे computer को भी CTS signal भीज़ दोगे अब देखो अब बाकी सारे जो computer है उन्हें भी CTS signal मिल जाएगा आपका तो वो समझ जाएगे कि हाँ यह वाला जो computer है वो data transfer करेगा तो हम अब transfer नहीं करेंगे clear तो जब मुझे भी CTS signal मिल जाएगा ठीक है आपना जो मुझे भीज़ जाए तो मैं करूँगा data transmission start कर दूँगा और जब data transmission end हो जाएगा तो आप मुझे फिर से AC के signal भीज़ दोगे और बाकी सारे computer को भी AC के signal भीज़ दोगे ठीक है तो इससे confirm हो जाएगा मुझे भी कि मेरा जाता है तो देखो अभी कोई sender है वो data transmit करने के लिए ready है और अब वो क्या करेगा जो transmission link है मतलब कि जो cable है वहाँ पर चेक करेगा कि वहाँ पर कोई data transfer तो नहीं हो रहा है है ना और यह चेक करने के लिए वो क्या करेगा उस link में मतलब कि उस cable में एक dummy data भेज़ेगा dummy data मतल है है ना तो वो क्या करेगा अपने data भेज देगा अब data भेजने के बाद अब wireless network की तरह यहाँ पर कोई acknowledgement signal तो नहीं भेजा जाता है ठीक है ना तो यहाँ पर क्या होता है data जब भेज दिया आपने तो उसके बाद जो sender है वो क्या करेगा अब collision signal detect करेगा अगर data collide होगा ठी मतलब की कोई जो network है वहाँ पर जो भी router है या जो भी device लगा हुआ है ठीक है वो क्या करेगा अगर data collide हो रहा है ठीक है ना cables में तो जो station है मतलब की जो router है वो क्या करेगा कि पूरा जो link है cables है मतलब उसमें एक jam signal को भेज देगा और सारे computer जो होंगे वो stop हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या हुआ अगर data collide हुआ sender के data भेजने पर तो उस situation में जो station है मतलब की station कहने का मतलब यह है कि जो router है या जो भी device है जो manage कर रहा है उस network को वो क्या करेगा सारे computer को jam signal भेज देगा और अगर मान लो जिसने data भेजा है तो sender है उसे jam signal नहीं मिला तो उसका मतलब क है कि कोई भी collision नहीं हुआ है clear तो कोई भी collision नहीं हुआ है तो जो भी sender है वो क्या करेगा अपना जो भी और बाग की का बचा हुआ frame transmission है ठीक है वो भेज देगा clear TCP और IP तो TCP और IP क्या है यह ऐसे protocols का collection है ठीक है जैसे transmission control protocol, internet protocol, user datagram protocol ठीक है और भी कई सारे protocols का collection है तो यह करते क्या है यह भी हम सीखेंगे ठीक है तो एक protocol का होता है प्रोडोकॉल का मतलब होता है rules बहुत सारे rules तो किसी भी एक प्रोडोकॉल के अंदर कई सारे rules होते हैं या घ्रिटाफ़े कहो तो किसी भी टास्कों को चीव करने के लिए कई सारे हो सकते हैं ठीके न कि अब यह होता है कि यह होगा इस तरीके से पॉइंट सосьकते हैं तो हैंडशेक प्रोसस क्या होता है जब भी कोई डेटा र्यारसीवर ठीक न यह एक दूसरे को क्या करते है acknowledgement signal भेजते हैं जिससे यह confirm हो जाता है कि हाँ भी data है वो transfer हो सकता है मतलब कि एक connection है वो established हो चुका है ठीक है न तो acknowledgement signal के जरीए होता है तो TCP की क्या होती है TCP जो है वो एक connection oriented protocol है connection oriented मतलब यह दो computer के बीच connection बनाता है और जो connection कैसे बना जाता है handshake process के जरीए अब acknowledgement signal के जरीए आप अलड़ी पढ़ चुके हो ठीक है अब TCP का यह को काम क्या होता है कि मानलो कोई file send होनी है internet पर है ना या किसी network में तो वो फाइल को काफी छुड़े पार्ट्स में divide कर देगा और वो छुड़े पार्ट्स क्या क्या लाते है package तो वो जो पार्ट्स को one by one करके जहां पर जो भेजना है उसे भेजता है ठीक है और TCP का यह काम भी होता ही कि receiver ठीक है ना जो receive कर रहा है message को वो क्या करेगा उन चुड़े पैकेज को reassemble करेगा किसके जरीए TCP के जरीए मतलब TCP ही करता है TCP ही उन्हें fragment करता है करता है और TCP ही द्वारा से उसे reassemble करता है correct order में कि कौन सा packet पहले आएगा कौन सा बात में clear UDP UDP जो है connectionless protocol है मतलब कि यह दो computer के बीच connection नहीं बनाता information जो है वो handshake process के बिना ही भेज़ दी जाती है और UDP जो protocol है वो छोटे data के लिए यूज करा जाता है IP IP क्या है वो भी connectionless protocol है यह कोई दो computer के बीच connection नहीं बनाता सिर्फ IP के काम यह होता है कि data transfer करना है तो sender और receiver उनके computer को logically identify करता है network में है ना मतलब कि एक address देता है data easily receive हो जाए और send हो जाए ओके network congestion and retransmission and TCP तो TCP के काम आप समझ गए होंगे ठीक है क्या होता है तो network congestion का मतलब क्या होता है जैसे network device है कोई ठीक है जैसे कि router जो की यह decide करते है data case रास्टे से travel होकर जाना चाहिए अब रास्टे का मतलब इक network के अंदर logically कहा से कहा transfer होना चाहिए उसकी बात हो रही है ठीक है तो router का काम clear तो router को काफी सारा जो incoming data आ रहा है किसी network बहुत सारा data travel कर रहा है लेकिन router जो है उस काम के लिए बनानी है उतना जादा data handle नहीं कर सकता जैसे कभी-कभी होता है ना bank की की हैं जो sites होती है वो क्या होती है? डाउन हो जाती है कभी-कभी bank का server हो जाता है तो यह होता है कि उनके जो devices है वह इतना जादा जो load है वह handle नहीं कर पा रहे तो network congestion हो गया है ठीक है? तो network congestion जाशे जाएसे हमारे traffic में कंजेशन होता है उस तरीके से तो नेटवक कंजेशन की वज़ा से क्या क्या होता है तो नेटवक कंजेशन की वैसे मानलो कोई receiver है जिसको data receive हुआ है और वह वापस जो है acknowledgement signal नहीं भेज़ पा रहा हाला कि उसे data receive हो चुका है लेकिन फिर वह उसका acknowledgement signal नहीं भेज़ पा रहा है यह हो सकता है नेटवक कंजेशन की वैसे और जब सेंडर है उससे acknowledgement signal नहीं मिलेगा तो वह क्या करेगा द्वारा से data retransmit करेगा है ना तो इससे network traffic और जादा बढ़ जाएगा और और उसकी वैसे और जादा कंजेशन होगा नेटवक कंजेशन की वैसे नेटवक का जो throughput भी क्या होता है वो कम हो जाता है throughput का मतला होता है network की performance तो network की performance जो है वो भी कम हो जाती है clear अब network congestion के symptoms क्या क्या है ठीक है ना तो symptoms है कि packet delay मतलब की packet मतलब की जो चुड़ोड़े parts में data हमने fragment करा था TCP के द्वारा तो जो packets भेजने में delay हो रहा है यह आफ़ भी packets भेज दी है लेकिन कुछ packets जो है वो loss हो गए है तीसरा reason तीसरा symptom हो सकता है retransmission में अलब data द्वारा द्वारा भेजा जा जा रहा है clear अब network congestion को कैसे handle कर सकते हैं तो network congestion को handle करने के लिए एक first processor metering है ना तो मतलब कि जो भी sender है वो क्या करेगा जो भी कुछ file या कोई भी data दूसरे computer को भेजा जाना है वो क्या करेगा उस data का एक flow maintain रखेगा कि इतना particular data मैं बिना acknowledgement signal के ही send करूँगा और अगर बेशक मुझे बाद में acknowledgement signal नहीं आता है तो मैं द्वारा नहीं भेजूँगा ये बात आपको clear हुई कि particular amount of data ही बिना acknowledgement signal receive हुए ही भेजेगा और इसके बाद का जो data होगा वो तब ही भेजेगा जब acknowledgement signal मिल जाएगा दूसर तरीका जो है network congestion को handle करने के लिए वो है data को reroute करना मलब कि अगर मानलो एक रास्ते से नहीं जा पा रहा है तो दूसरा किसी logical way से data packets को भेजा जाए ठीक है ना तीसरा जो तरीका है वो यह है कि जो जितने भी senders हैं उन्हें inform किया जाए कि भाई अपना जो data transfer कर रहे हो उसे control करो transmission rate को control करो है ना कम-कम data transfer करो या फिर data भेज रहे हो या द्वारा से भेज रहे हो ठीके ना उसमें थोड़ा time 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 दोगा लेखते हैं address on a network कोई भी एक network में address जो है वो कितने कितने type के हो सकता है मतलब उनके बारे में काफी detail में हम पढ़ेंगे इसमे तो पहला है web address जैसे हम URL भी कहते हैं कहें तो uniform resource locator हर एक website का URL होता है हना एक web address होता है जैसे कोई Microsoft जो company है उसका जो URL हो हम इसे बोल सकते हैं तो URL में कौन-कौन से जो होते हैं पार्ट होते हैं तो एक URL में first जो चीज़ होती है वो होती है protocol की वो कौन से protocol यूज़ कर रहा है ठीक है उसके बाद domain का नाम ठीक है यह तो दिखा रहा है कि worldwide web यह तो लाने दरूरी होता है उसके बाद domain का नाम domain के नाम के बाद यह इसे हम चाहें तो extension भी बोल सकते हैं clear और अगर कोई particular किसी exact file या किसी exact page पर जा रहे हैं किसी website के तो domain name के आगे path भी लिखा होता है clear तो यह सारे आप समझ गए कि क्या क्या होता है protocol domain name extension जो आप बता सकते हो ठीक है और उसके बाद path भी आप बता सकते हो ठीक है तो domain का जो extension होता है जिसे हम domain indicator भी बोलते हैं तो वो क्या गरता है यह बताता है कि यह जो particular website है वो किस type की है ठ तो जैसे dot com लिखा हुआ है तो पता चलिया आगा कि commercial entity है commercial मतलब business करने वाली और अगर मानलो किसी के आगे dot org लिखा है तो समझ लो कि यह कोई NGO है किसी के आगे dot gov लिखा है तो समझ लो government की site है dot edu लिखा है तो समझ लो educational site है clear हम एक तरीके सा यह भी बोल सकते है कि कोई भी अब वो file हो सकता है कि एक website का page है कोई स्वा होंगा या जो भी है इसका बाद हम देखते है IP address तो कोई भी जो IP address होता है ठीक है वो दो टाइप का IP addresses होते है हमारे computer networks में ठीक है तो पहला होता है IPv4 दूसरा होता है IPv6 तो पहले IPv4 बताता हूँ कि सबसे ज़्यादा IPv4 यू addresses तक generate कर सकते हैं और जैसे यहाँ पर मैंने दो addresses लिखे हुआ है IPv4 addresses इस टाइप के होते हैं तो IPv4 address का जो format होता है वो इस तरीके होता है x.x.x.x. और हर एक जो x अब हो एक octet को represent कर रहा है octet का मतलब है कि यहाँ हर एक dot से पहले है ना मतलब कि 4x है ना तो हर एक x की जग है अब octet कहने का मतलब कहा है octet कहने का मतलब यह है कि हम यहाँ पर हर एक x को अगर binary में convert करेंगे ना तो आठ डिजट का एक binary number निकल के आएगा जिससे octet बोला गया है तो टोटल हो गए ना 32 bit 84 था 32 bit clear अब IPv6 तो IPv6 जो है वो एक नई addressing scheme है ठीक है जो की 128 bit address scheme है और इसके जरी हम टू की प्यावर टूंट 128 addresses को मतलब इतने सारे devices को register कर सकते है जैसे 4 billion से काफी जादा जो number है ठीक है अब IPv6 की ज़रत इसलिए पड़ी क्योंकि 4 billion जो है वो छोटा पड़ गया तो आज के डाइम में हर जो device है वो network से connect हो सकता है ठीक है ना तो हर device के लिए IPv4 technique के जरी है IP address को name दे पाना content हो रहा था क्योंकि उसमें limited इतने ही यूज हो सकता है जबकि IPv6 technique के जरी है इतने सारे हो सकते है ठीके ना तो IPv6 भी जो है वो दो टाइप का होता है पहला होता है normal दूसरा होता है dual तो normal जो होता है वो pure IPv6 format है IPv6 होता है इस तरीके का format होता है तो हर एक जो वाई है हर एक वाई की जगा हम क्या कर सकते हैं आपने छोटी क्लास में hexadecimal ठीक है binary यह सब तो पड़ा होगा तो hexadecimal जो numbering होती है 0 से FFF के बीच के हर एक particular value को लिख सकते हैं ठीके ना तो hexadecimal के बारे में अगर आप चाहो तो अलग से पता कर सकते हो या वह एड्रस है ठीक है तो इसमें आपने देखा है कि कितने वाई को हमने रिप्लेस करा है hexadecimal values के साथ 8y को और हर एक जो उनके बीच में क्या है एक colon लगा हुआ है clear अब अगर मान लो कहीं पर यह देखो यह भी एक IPV का एक address है लेकिन यहाँ पर यह देखो बीच में से क्या ह है कुछ values नहीं है तो जब यह ऐसा है लगे ना तो आप मान लो यहाँ पर कितने चार तो चार गायब है तो इतना समझ लो यहाँ बीच के जो चार जगहां थी ना वहाँ पर 000 है ठीक है ना जैसे यह 0 फिर यह फिर 0 ठीक है ना इस तरीके से लिखा हुआ है अब दूसरा है है वह हमारा IPV4 के according ठीक है तो starting में जो होगा वह IPV6 के numbers आ जाएंगे hexadecimal के through है ना जीरो से लेकर FFF तक FFF F तक और last के चार आ जाएंगे हमारे IPV4 के according क्लियर अब domain name and DNS तो domain name तो अलड़ी आप समझ गया है कि कि किसी भी website का जो नाम होता है वो कहलाता है domain name ठीक है ना अब domain name क्या पता है कि website का purpose क्या है website का नाम मतलब particular identify करता है उस website के domain name से पता चल जाता है कि यह website किस चीज के लिए वनी है ठीक है ना लेकिन जरूरी नहीं है हम कुछ भी वैसे नाम रख सकते हैं domain extension के बारे में भी आप समझ चुके हो अब हम पढ़ते है domain name system तो domain name system क्या है internet की ए अब इस आईप आड्रस के जरीए data transfer करते हैं ठीक है ना कि बही अब इस computer पर data जाना है यहां से रेसीव हुआ है इस आईप आड्रस के थ्रूं communicate कर पाते हैं तो domain name system क्या करता है कि जो IP address है ठीक है ना domain name system domain name को IP address में convert करता है domain name resolution को use करके यह line समझ में आई कि domain name system का का काम क्य होता है ठीक ना तो अब IP address convert हो गया domain name में या domain name convert हो गया IP address में यह काम हुआ DNS के जरीए clear अब domain name resolution के जरीए ही तो convert करता है तो domain name resolution क्या है अब देखो अब जैसे आपने को domain name डाला ठीक है जैसे आपने website का नाम डाला www.cbsc.net.in अपने browser में तो अब आपका जो operating system है वो आपके computer में एक host file होती है जिसमें क्या होता है कुछ website के IP address होते है पहले तो वो उस host file में चेक करेगा कि यह जो आपने domain name डाला है क्या उसके लिए कोई IP address लिखा हुआ है उस host file में अगर लिखा हुआ है तो ठीक है अगर नहीं करेगा internet पर जो domain name server है जहां पर जितनी भी website के domain name और IP address save रहते हैं वहां पर चेक करेगा अब domain name server क्या करेगा वो जो IP address है उस domain का जो आपने put किया था वो return करतेगा और जब IP address आपको मिल जाएगा तो operating system क्या करेगा आपके browser को भी वह information return करतेगा cellular wireless connectivity protocols तो कुछ protocols के बारे में हम पढ़ते हैं cellular wireless connectivity के बारे में मतलब की phone पर जो internet की services phone जो चाली हुएते हैं उनके बारे में और बहुत बड़े-बड़े phone होते थे जिनकी battery life भी एक limited होती थी और data security भी नहीं थी clear उसके बाद है 2G phones तो 2G क्या था global system for mobile communication 1992 ठीके ना और इसे second generation बोला गया और यहां पर जो maximum जो speed आने लगी वो आने लगी 250 kbps की और जो frequency थी वो 9000 से 1800 MHz तक आ चुकी थी बढ़के और data transfer भी हो रहा था, calls भी होती थी और text message भी होती थी हमने भी 2G data use करा है ठीके ना इतना तादा आज का मखाब्रे तो बहुत slow होता था एक गाना download होने बहुत time लग जाता था था है ना 10 minute लग जाती थी उसके बाद 3G speed इसम 3rd generation बोलते हैं जो कि 2000 में है और initially जो था 3G था इसम speed का जो data transfer होता था वो 2100 MHz तक होता था है ना यह frequency थी है उसके अब उसके बाद आया 4G 1213 में 4 generation यहां पर जो speed थी वो 10-15 Mbps की आने लेगी और कभी कहीं कहीं जो है वो 50 Mbps तक भी आती है ठीक है जो company अच्छी प्रवाइड कर रही है उसके बाद इंडिया में जो 4G की जो frequency range है वो 1800 MHz है 2300 MHz तक है अब bandwidth के बारे में समझ लो अब higher bandwidth का मतलब क्या होता है bandwidth का मतलब होता है कि कोई भी device है या computer है उसकी transmission capacity किया है है ना कि वो कितना data transfer कर सकता है एक बार में तो उसे हम Mbps बोलते है तो higher जितनी जादा frequency होगी उतनी higher जादा bandwidth होगी clear तो इसका मतलब क है higher frequency का मतलब higher bandwidth और higher bandwidth का मतलब कि उतने जादा user कोई भी जो आपको data प्रवाइट कर रहा है उसके जितनी जादा frequency है वो उतने जादा user एक बार में handle कर सकता है मतलब आपकी उतनी अच्छी speed आती है आईगी आप मेरी बात समझ गए जैसे एटल कितनी frequency use कर रहा है या idea कितनी frequency use कर रहा है इसके जरी आप पता ला सकते हो कि आपके एरिया में क्या frequency है क्या bandwidth है और उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हो कोई भी जो data provider है आपके लिए उसके बाद आते हैं wifi wireless fidelity भी बोलते हैं इसको है ना तो कोई भी एक प्रोडोकॉल मतलब wifi प्रोडोकॉल की अभी बात हो रही है आपे तो यह प्रोडोकॉल क्या करता है कि हमारा जो computer है उसे internet से connect करवाता है ठीक है ना internet service provider के जरिए और wifi के लिए हमें क्या चाहिए broadband connection है एक laptop या desktop चीए clear उसको बाद हम लेखते है hotspot तो hotspot क्या है hotspot आप सभी अपने phones में use करते होंगे उसको अगर define के रूप में लिखना है तो ऐसे लिख सकते हो कि hotspot का है एक venue है एक जगा है जो की wifi access provided करता है अब basic network tools के बारे हम कुछ जान लेते हैं अब यह जो network tools है ठीक है इनका use क्या क्या है देख लो अब जब भी हम internet से connect होते हैं तो कई बार हमें कुछ problems का सामना करना पड़ता है अब उन problems को दूर करने के लिए ठीक है कुछ network tools को हम use कर सकते हैं और यह जो network tools है वो command prompt में use होंगे तो पहला है ping यूज करते हम कि हमारे computer जो है वो network से connect है या या ठीक है तो पिंग के दो purpose होते हैं कि पहला यह ensure करना है कि network connection है या नहीं और दूसरा की timing और speed कितनी है तो पिंग को कैसे use करना है आपको cmd open करना है और क्या लिखना है पिंग जो भी website के साथ आप connection चेक करना चाहते है तो दखो cmd open करने के लिए आपको क्या करना है start by सर्च जो भी आप website के साथ चेक करना चाहते हो यह आप enter करते हो उसके बाद ही details आ जाएंगी ठीक है ना वह चेक करेगा और apply करके आपको बता देगा कि इतने second वा यह हो wrapping statistics clear minimum time इतना maximum time इतना average time इतना यह इसने बता दिया package चार packet भेजे और चार पकेड रिसीव यह इसने चेक किय है ठीक है उसके बाद आता है trace route trace route के लिए हमें क्या करना है जैसे देखो Linux operating system use करते हो तो trace route और Windows operating system use करते हो जो कि ज्यादा windows करते हैं तो उन्हें क्या ध्यान रखना है TRACERT तो trace route या फिर TRACERT का यूज क्या है इसका यूज यह है कि हमें किसी remote system या website पर कुछ data भेजना है कहीं पर भी हम connect करने कोशिश कर रहे हैं ठीक है ना मतलब data भेज रहे हैं या receive कर रहे हैं तो वहां पर मतलब उसका जो network path है उस के लिए हमें क्या करना है TRACERT के लिए cmd open करना है और क्या लिखना है जिस website के साथ हम connect होने कोशिश कर रहे हैं या हम data भेज रहे हैं रिसीफ कर रहे हैं उसके साथ जैसे अभी हमने pink को क्या था वैसे ही TRACERT www.facebook.com उसके बाद आता है nslookup यह क्या करता है यह आपके computer का ना और address बताता है ठीक है और हमारे computer का नाम मतलब कि हमारे जो computer है उसका DNS server क्या है और आपका IP address क्या है यह भी बताएगा तो इसके लिए हमें क्या करना है cmd open करना है और कुछ नहीं लिखना बस यह लिख देना है nslookup clear और enter करते हैं कोई भी देखो यह cmd की जो command है उसे break करने अगर वो continuous data दिखाई जा रहा है तो control प्लस c दवा देना है clear इसके बाद आते हैं ipconfig ipconfig command क्या करती है कि यह उस network के information दिखाती है जिस network के साथ हम connected है clear या फिर या तो ipconfig लग दो या फिर ipconfig slash all यह क्या करेगी जिस network के साथ हम connected है उसके बारे में और जादर detailed information दिखाईगी ठीक है न उसके dna server dhcp enable है यह सारी ठीक है अब दूसरा आता है एक last जो बचता है वो है speed test मतलब कि हम क्या कर सकते हैं अब जो भी हमारा network connection हम उसकी speed determine कर सकते है download speed and upload speed clear in website पर जाकर speedtest.net जबकि कई सारी website है जो आप google search करोगे speed test या check internet speed तो वो कई सारी website आ जैसे okla किया है यह अपने खुद किया है ठीक है न तो यह सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी उसके बाद हम देखते है networks में और कौन-कौन से अलग-अलग protocols use होते हैं तो प्रोडोकॉल आपको अलड़ी समझ में आ चुका है उपर हम अलड़ी TCP और IP पढ़ चुके हैं य यूज किया जाता है hypertext मतलब ऐसा टेक्स जहां पर टेक्स्ट में बीच-बीच में links होते हैं दूसरे डेटा तक जाने के लिए जैसे इंटरनेट पर होता है ठीक है या फिर हम कोई फाइल ऐसी डाउनलोड करते हैं वहां पर भी जैसे कोई-कोई PDF फाइल भी ऐसी होती है ज इंटरनेट पर hypertext होता है तो hypertext transfer करने के लिए hypertext transfer protocol ठीक है तो stml text यूज करे जाते हैं इन links को यूज करने के लिए यह आपको पता है छोड़ी 10th class में आपने stml पढ़ी है ठीक है ना links जो होते हैं वो text की form में भी हो सकते हैं image की form में मतलब image की उपर click करो तो कई और execute करता है ठीक है ना मतलब की जो stdp है वो एक client के computer को allow करता है किसी भी connection को establish करने के लिए किस के साथ server machine के साथ ठीक है ना कब कब allow करेगा जब client का computer request करेगा अरे client server technology जैसे आप internet पर कुछ search कर रहे हो तो आप हो गए client और जहाँ पर आपका data है जहाँ पर search होका data आएगा वो हो गए servers तो बहुत सारे servers होते हैं ठीक है ना तो SEDP क्या करता है simple allow करता है हमें एक connection establish करने के लिए server के साथ clear FTP protocol FTP क्या करता है एक file को दूसरे host से पहले host मनलब एक host से दूसरे host तक transfer करता है और FTP जो है वो बड़ी larger files को भेजने के लिए भी जो है efficient है FTP के फायदे क्या है एक फायदा तो आपको पता चलिया है कि efficient larger files के लिए और एक और एक network में दूसरे network तक हम data भेज सकते हैं बड़ी easily FTP को use करके अब यह जितने network में वो एक organization में ही है clear और अलग-अलग जगा जो लोग बैठ हुए है वो एक दूसरे के साथ connect होकर काम कर सकते हैं FTP के जरीए ठीके ना जैसे कोई मान लो इंडिया में बैटा है कोई अमेरिका में तो वो एक साथ एकी project पर काम कर सकते हैं जैसे FTP जो है अगर आपको login करना है किसी website पर तो इस तरीके कुछ password मतलब इस तरीकी जो line होती है वो हमें put करनी पड़ती है ठीक है तो इसके जादा आप detailing में मज़ आईएगा ओके यह तो सब लोग-इन करने के लिए command थी लेकिन हम और भी की command दे सकते हैं तो उनके details में ह जाने की जुरूद नहीं है हो कि हमारे slivers में नहीं है वो इसके बाद हम देखते हैं post office protocol 3 ठीके न यह जो protocol है वो email clients के द्वारे use किया जाता है email को retrieve करने के लिए ठीक है एक TCP IP network में clear कहां से retrieve किया जाते emails mail server से जहांपर mail जो है किसी का भी email store है तो दोगो POP क्या करता है पहले जैसे आपके जो emails है वो Gmail के server में store होंगे तो post office protocol क्या करेगा आपको email fetch करके देगा रेटरिफ करके देगा clear जब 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 आप login करोगे और जब आप उनके server से मतलब आपके server में email download कर लोगे या देख लोगे तो POP क्या करता है अपने server से ठीके न जब जब आपका mail को delete कर देता है जब आपके commenter में एक बार आ जाता है तो clear और POP जो है हर एक mailbox का एक दूसरा mail server support करता है clear और वो तो होता ही है अब POP के दो parts है मतलब दो ports है port क्या होता है पहले मैं आपको पता देता हूँ port जो होता है वो एक logical connection होता है ठीक है एक तो मानलो कोई cable है वो तो एक ही connection है लेकिन वहाँ पर अलग-अलग logical connection दिये जाते हैं अलग-अलग internet की services इंटरनेट पर तो कई सारो protocols है तो उन अलग-अलग protocols की working के लिए अलग-अलग port number decide कर दिये गए हैं उसी एक connection में ठीक है ना और उस लॉजिकल कनेक्शन को हम बोल सकते हैं पोर्ट और उस पोर्ट का जो नमबर होता है ठीक है तो पोस्ट आफिस प्रोडोकॉल जो है उसके दो पोर्ट होते हैं एक तो 110 और दूसरा 995 तो एक सो दो वाद एक सो दस वाला जो जो है वह क्या करता है वह डिफाल्ड नॉन में put कर दिया जाएगा आपके email में जो spam होता है वहाँ पर तो इतने सारे port numbers हैं और ये उनको क्या क्या काम जो है वो assign करा गया है यह आप देख सकते हो clear अब आते हैं एक और प्रोडोकॉल पर इसका नाम है आई मैप आई मैप मीन्स इंटरनेट मैसेज अक्सेस प्रोडोकॉल तो पोस्ट प्रोडोकॉल का यूज आपको clear था तो आई मैप क्या करता है यह भी same काम वही करता है कि हमें messages जो है वो mail server से हमें offline मतला हमें provide कराता है ठी TCP IP connection होता है तो आई मैप क्या करता है कि multiple mail servers होते हैं ठीक है वहाँ पर जो हमारे अलग-अलग messages हैं उन्हें combine कर देता है करता हूं ठीक है न यह service phone में होती है clear तो same example यह था कि मानलो कोई corporate का कोई client है कोई बंदा है वो क्या कर रहा है कई सारे accounts handle कर रहा है ठीक है न तो अब वो हरे account को login करके तो देखेगा नहीं तो सारे जो अलग-अलग addresses वाले email account होगा उनका data एक जगा जाएगा clear तो यह सारे जो है वो support करते हैं IMAP को IMAP protocol को तो कुछ advantages है IMAP protocol के किसके उपर advantage है POV protocol के उपर ठीक है तो IMAP जो है वो fast है और IMAP जो है वो multiple mail accounts को connect कर देता है एक single mailbox महीं ठीक है ना और जो भी messages है जो read कर लिए गए है delete करे गए है या star मतलब important apply कर दिया गया है या जिनके reply कर दिया गया है इन सबका track रखता है और server पर भी message search करते रहता है कौन से मतलब new messages आ रहे हैं या send हो गए है IMAP के भी दो port है एक 143 जो की non encrypted port दूसरा encrypted port secure email communications के लिए SMTP simple mail transfer protocol यह क्या करता है कि जो message भेजे जाने है जो की outgoing है उनको send करता है और distribute करता है ठीक है जहां जहां पर भी भेजना है SMTP दो port पर काम करता है एक port 25 जहां जो की unsecured email के लिए यूज होते है और port 465 जो की encrypted port है और जो की secure email communication के लिए यूज होता है उसके बाद आते हम VOIP voice over internet protocol ठीके न मतलब messages exchange के लिए पर आज के technology इतनी advance है कि हम VOIP भी कर पा रहे हैं clear अब उसके बाद आता है NFC near field communication यह क्या communication protocol है जो की STTP काम करता है असल में तो STTP जो है आपको already मैं बता चुका हूँ कि client server architecture को follow करता है client server communication बनाता है ठीके ना तो मान लो client है आपका web browser वो क्या करेगा कुछ message request करेगा ठीके ना जहां पर भी आपको कुछ data सर्च करना है तो STTP क्या करेगा आपकी जो request होगी ठीके ना उसे accept कर लेगा और उस request के basis पर आपको जो information है वो fetch करके देगा server से clear आपकी request के according और आपको response message आपको मिल जाएगा आपका response message मतलब जो information आपको चाहिए थी उसे हमने नाम दे दिया है response message clear अब जो response message है वो एक error भी हो सकता है अगर मान लो data नहीं मिला है तो ओके और अगर data मिल गया है तो वो error नहीं होगा वो आपको data दिखा दिया जाएगा data दिखाने का मतलब है जैसे आपने www.facebook.com डाला तो stdp क्या करेगा जोंडेगा कि यह कहां पर है क्या है और आपको अगर नहीं मिलेगा तो आपको error देगा मिल जाएगा तो आ और stdp server को request receive होती है उसके बाद वो interpret करता है जो भी data उसे भेजना है और display कर देता है और stdp जो है वो एक stateless protocol है stateless protocol का मतलब होता है कि इस समय जो request करी है मानलो आपके computer ने कोई request करी है तो previously कौन सी request करी गई थी यह कहीं पर भी store नहीं होता है clear है ना मतलब कि आपके computer में य history है लेकिन आई पी जो protocol है वो ऐसा कुछ भी store नहीं करता है email किस तरीकी से काम करता है ठीक है तो देखो पहले हम email को compose करते हैं और हमारा जो email क्लाइंट है जैसे Gmail हो गया राइडिक्स में लोग है वहां से भेज देते हैं अब जो हमारा email client है वो किस से connect करेगा SMTP server से जो कि Gmail का SMTP server होगा जो कि SMTP सब के बारे मैं मैं previously बता चुका हूँ ठीक है और फिर जो email जो हमने भेजा है ठीक है न वह एक requirement format में Gmail के SMTP server में store हो जाएगा और जो outgoing SMTP server है ठीक है न जो protocol है वो क्या करेगा कि हमारी जो details है उसे validate करेगा चेक करेगा कि सही है नहीं ठीक है और उसके ब और जो Q है Q बन जाती ने कि हाँ यह email भेजे जा रहे हैं तो line wise लगा दिया जाता है तो अब हमारा जो new mail हमने भेजना है उससे वो Q में खड़ा कर देगा अब जो SMTP server है वो recipient का जो address होगा मतलब कि जो server होगा जैसे जिसको आप mail भेज रहे हो उसका जो recipient server हो सकता Yahoo हो या Gmail प उसमें से receive करेगा recipient का server और recipient के server से पता चल दाएगा recipient का address पता चल दाएगा clear means व्योंकि अल्यडी हम देख चुके हैं जैसे मैंने इस से इसको कुछ data भेजा है clear तो इसका तो mail server होगा वो यही तो होगा yahoo.com only ठीक है ना अब SMTP server क्या करेगा जिस जिसको भी भेजा जाना है उसका SMTP server से connect करेगा clear मेरा Gmail पर था तो मेरा SMTP server Gmail था और उसने connect करा yahoo.com के SMTP server को clear और जब connect हो जाता है तो email भेज दिया जाता है email भेज दिये जाने के बाद जो recipient का जो server है ठीक है ना अगर उसका data on होगा तो उसके inbox मा पहुंच जाएगा otherwise जो yahoo का जो SMTP server है वहाँ पर store रहेगा कब तक जब तक recipient का server मतलब recipient का जो इन्वाक्स होगा वो data on नहीं होता clear अब देखते हम secure communication secure communication मतलब कि दो computer data transfer कर रहे हैं लेकिन कोई भी दूसरी कोई third party check नहीं कर पा रही है clear तो इसे secure गहेंगे कि कोई बीच में घात लागा कर नहीं बैटा होगा नहीं देख रहा तो यह कैसे ensure करें कि जो data transfer हो रहा है वो ठीक है safely transfer हो रहा है तो काफी सारी ऐसी techniques use करी जाती है तो first हम देख लेते हैं encryption encryption का मतलब होता है data को ऐसे format में change कर देना ऐसे code में change कर देना जो कि सिर्फ और सिर्फ एक secret की के द्वारा ही convert करा जा सकता है वापिस original form में clear अब data जो है हम अपने computer से जो भेज देते हैं तो वो encrypt होकर जाता है ताकि अगर बीच में किसी ने line tap कर लिए तो उसे समझमन नहीं आता ओके और जो secret की होती है वो या तो मेरे पास होगी और आपके पास ही होगी जिसको data भेजा जाना है और इस तरीके के text को जो की convert हो चुका है encrypted form में आ चुका है इस हम ciphertext भी कहते हैं ठीक है ना अब उसके बाद हम देखते है stdps तो stdps जो है वो hypertext transfer protocol secure इसके उपर stand करता है मलब यह इसकी full form है और यह क्या करता है कि stdp protocol के जरीए ठीक है ना जो stdp protocol use कर रहे हैं उस communication को secure करता है ठीक है ऐसे हमने stdp से communicate कर रहे है यूजर नेम और password भेजा तो कोई एक person है वो देख सकता है यहां क्योंकि यहां पर देख एजिली डेख पा रहे हैं लेकिन stdps communication है तो वो क्या होगा secured communication होगा है तो हमारे यूजर नेम कुछ इस फॉर्मेट में हो जाएगा password इस फॉर्मेट में और कोई इसको चेक नहीं कर सकता ठीक है अगर वो पढ़ भी लेगा तो उससा समझ में नहीं आएगा इसका मनल है यह तो आप अलड़ी देख लिए आपने encrypted data होता है ठीक है ना encrypted link बनाया ब्रावजर और web server के बीच में ताकि कोई और दूसरी चर्ड पार्टी डेटा को ना देख पाए तो stdps किसका यूज करता है secure socket layer का यूज करता है या फिर कहें तो transport layer security TLS protocols का यूज करता है तो TLS का SSL का एक जो है वो new version है जैसे SSL certificate हम चेक करते हैं किसी वेफसाइट का क्यूज वेफसाइट के पास SSL certificate है या नहीं अगर किसी वेफसाइट के पास SSL certificate होता है तो वो website secure है ठीक है जैसे किसी वी website के उपर हम यहाँ पर गए तो हमने यहाँ पर click करा ठीक है ना तो इस website की details हम आप हमने देखा तो connection secure इसके पर click किया you are securely connected let's encrypt ठीक है ना तो यहाँ से हम पता ला सकते है की data secure है या नहीं तो SSL अब कोई भी website आप internet पर बनाओगे ना तो उस website को secure करने के लिए आपको एक SSL certificate लगाना पड़ता है तो जैसे आप GoDaddy पर बनाओ या कई पर बनाओ तो वो SSL certificate की जो हमें provide कर देते हैं clear पर उसका कुछ charge होता है क्योंकि हमें देना पड़ता है SSL certificate के लिए SSL certificate बस यह पताता है कि हमारी website verified है और original information है clear तो SSL के बारे में आपको पता चलिए मैंने practical knowledge दिया है तो SSL SSL में अगर लिख कर आओगे तो क्या लिख कर आओगे SSL establishes and encrypted link using an SSL certificate और उस SSL certificate को हम digital certificate भी कहते है ठीके ना और यह port 443 का use करता है clear SSL work कैसे करता है कोई मानलो एक browser है ठीके ना जो कि एक website से connect होने की कोशिश कर रहा है और वो जो website है वो SSL certified है website कोई तो मिलता है SSL certificate तो जो वो browser होगा वो क्या करेगा web server मतलब कि जो website है ठीके ना उसको identify करने के लिए कहेगा तो web server क्या करता है अपने SSL certificate के copy भेज देता है और यह हमें पता नहीं चलता यह उस बहुत एक नानो सेकंड के अंदर ही हो जाता है जब हम कोई भी website का address type करते है clear और अगर मानलो वो SSL certificate नहीं देता तो हमारे सामने एरर आता है ना website not secure इस तरीके से एरर आता है ठीक है तो जो ब्रावजर है वो क्या करता है कि उसका SSL certificate चेक करता है कि वो सही है या नहीं और सही होता है तो web server को वापस message भेज देता है अब web server क्या करेगा जो भी SSL certificate का एक acknowledgement भेज देता है ठीक है ना जिससे connection बन जाता है और connection बनने के बाद डेटा transfer स्टार्ड हो जाता है और connection बन गया उसके बाद encrypted data जो है वो share कर लिया जाता है network application कुछ network applications के बारे में देख लेते हैं पहला आता है remote desktop तो remote desktop मतलब हम कहीं पर बैठे हैं और जिस computer पर हम work करना चाहते हैं वह मान लो कहीं और है ठीक है तो ऐसे में हम उसके connect कर सके हैं ठीक है किसी location पर बैट के तो वो किसी remote desktop application के जरीए हो सकता है है ना जैसे टीम वी और एक application है जिसके जरीए हम किसी डूसरी location पर कोई computer है उसको access कर सकते हैं अब remote login remote login मतलब हम एक जगा बैठे हैं और वहीं पर बैठे बैठे हम किसी दूसरी जगा किसी computer में login कर लें या किसी दूसरे network में login कर लें ठीक है तो वह कहलाता है remote login जैसे टैलनेट और SSH यह क्या करते हैं यह remote login की service प्रोवाइड करते हैं इंटरनेट पर एक प्रोटोकॉल और हम देख लेते हैं गोफर तो यह गोफर जो है वह टेक्स्ट और दूसरा different हो गया menu वाला टाइप दूसरा लेकिन दूसरा different हो गया okay so students I hope कि यह चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया होगा